नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका SSC LAB पर। मेरा नाम है अमन श्रीवास्तवा और मेरा काम है जटिल मुद्दों को एक आसान और सरल भाषा में आप तक पहुंचाना। देखिए, एक आप लोगों की एक रिक्वेस्ट आई थी इस चीज को लेकर के कि ये गूगल वाला मुद्दा जो अभी आपने देखा काफी ट्रेंड में था कि ऐप्स भारत से हटा दी गई। आपने देखा होगा कि गूगल ने पहले भारत की 10 ऐप को एकाएक एकदम से हटा दिया, प्ले स्टोर से ही हटा दिया, ना यूजर डाउनलोड कर सकता था, कुछ नहीं कर सकता था, और उसके बाद उन्होंने रीस्टोर भी कर दिया उसको। तो ये आखिरकार दो बातें आती हैं कि हटाया तो हटाया क्यों, क्या गूगल इतना ताकतवर है कि आज अगर कोई भी ऐप को बिना कुछ बताए उस ऐप को वो सीधे उस हटा सकता है उस पर्टिकुलर ऐप को। और फिर बात ये आती है ऐसी क्या मजबूरी आ गई जिस कारण से गूगल ने वापस से उसको लगाना पड़ा, ऐसी क्या चीज हुई कि वापस से उसको अपनी ऐप को वापस सारी 10 के 10 ऐप को उसने वापस लिस्ट करा। आइए देखते हैं, इन सारी चीजों को एक एक करके समझते हैं। देखिए, ये दिन था 1 मार्च 2024 का, जिसमें एकाएक करके 10 ऐप जो है वो गूगल के प्ले स्टोर से अपने आप हटा दी जाती हैं। इसमें आपकी Naukri dot com, Jeevan Saathi dot com, Shaadi dot com, truly madly, ninety nine acres dot com, Bharat money Bharat money हो गया, Bharat Matrimony, कुकू एफ एम, ऐसे करके 10 ऐप एकाएक हटा दी जाती हैं और बोला जाता है कि पॉलिसी वायलेशन हो रहा था साहब। अब ये पॉलिसी वायलेशन क्या है और जब ये ऐप हटाई जाती है तो इससे भारत के स्टार्टअप जो ओनर्स हैं उनका क्या कहना है जिनकी ये ऐप थी। आप जानते होंगे ये किसी परिचय का मोहताज नहीं है, ये है मिस्टर अनुपम मित्तल। इन्होंने बोला कि देखिए आज तो डार्क डे है साहब इंडिया के इंटरनेट का, गूगल ने डीलिस्ट कर दी है मेजर ऐप्स अपने ऐप स्टोर से बंद कर दी, जबकि जो हमारे और गूगल के बीच में, हमारे और गूगल के बीच में जो मुद्दा, जो डिस्प्यूट का कारण है वो ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट में अभी विचाराधीन है, उसका जजमेंट भी नहीं आया है, उसके बाद भी गूगल ने हमारी ऐप्स को डीलिस्ट कर दिया है। और इन्होंने ये बोला ये गलत नैरेटिव सही नहीं है और ये एक प्रकार का लगान है और भारत इस लगान के आगे नहीं झुकेगा। ये अनुपम मित्तल जो कि शादी डॉट कॉम के सीईओ हैं, उन्होंने ये बात बोली। फिर इसी तरीके से आईएएमआई ने भी बोला कि भाई हम हर इस ये इसको हम स्ट्रांगली कंडेम करते हैं इस प्रकार की सारी चीजों को और आपको इसको वापस से रीइंस्टेट करना चाहिए। ये आईएएमआई एसोसिएशन है जो कि ऐप डेवलपर्स की एक एसोसिएशन है, app developers and business holders की एक एसोसिएशन है। अब देखिए अब क्या हुआ, बात आती है कि गूगल का क्या पक्ष था इसमें। जब ये जैसी जब जैसे ही फाउंडर्स ने ये बातें बोली तो गूगल ने तुरंत बोला कि अरे भाई मैंने ऐसी क्या गलत बात कर दी जो आप सब मेरे पीछे पड़ गए हैं। गूगल ने बोला कि देखो ऐसा है, हम सबको, हम पूरे भारत में सबको ऐप्स देते हैं, हमारा प्ले स्टोर सबको यूज करते हैं। आज भारत में 94% फोन्स जो है वो एंड्रॉइड फोन्स हैं, तो इतने सारे फोन को तो हम सर्विस देते हैं, अगर हमने थोड़े से चार पैसे आपसे मांग लिए तो हमने क्या गलत कर दिया। अच्छा, इसमें गूगल ने अपना पक्ष कैसे रखा यह देखना एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है।
गूगल ने इसको यहां पर थोड़ा परसेंटेज का खेल खेला। गूगल ने बोला कि आप फालतू में ऐसी बातें कर रहे हैं, हम तो मात्र आपसे जितने भी ऐप डेवलपर्स हैं, भारत में दो लाख ऐप डेवलपर्स हैं और मात्र तीन परसेंट को हम कह रहे हैं कि आप लोग थोड़ा से पैसे दे दीजिए। तो यहां पर गूगल का जो स्टेटमेंट था, जो वर्ड से बड़े ही केयरफुली चुने उन्होंने, उन्होंने ये नहीं बोला, अगर मान लीजिए मैं ऐसी चीज को आपसे ऐसे बोलता कि गूगल भारत में 600 ऐप डेवलपर्स को कह रहा है कि हमको लगान दो, तो ये सुनने में बहुत लगता कि 600 ऐप्स, और अगर मैं ये कहूं कि वो 600 ऐप्स वो ऐप्स हैं जो आप में से हर एक के फोन में, उनमें से कम से कम 20-25 ऐप आप में से हर एक के फोन में होंगी, तो आपको लगेगा यार ये तो बहुत बड़ी बात है, अगर उनसे पैसा लिया जाएगा तो वो तो कस्टमर से, वो ऐप्स कहां से लेंगी, कस्टमर से, तो आपको सुनने में अजीब लगेगा। लेकिन यहां पर गूगल ने थोड़ा शब्दों का खेल खेला है, पब्लिक सिंपैथी भी उसको मिल गई, क्योंकि यहां पर गूगल ने जो शब्दों का खेल खेला, बोला मैं तो मात्र तीन प्रतिशत जितने भी भारत में ऐप डेवलपर्स हैं, दो लाख ऐप डेवलपर्स भारत में हैं, और हम तो मात्र तीन प्रतिशत से कह रहे हैं जी कि हमको थोड़ा सा पैसा दे दो, तो आपको इसमें क्या समस्या है। अब देखिए आखिरकार ये मुद्दा क्या है, जरा इस मुद्दे को ये थोड़ा डिटेल में समझते हैं कि आखिरकार हुआ क्या है, जरा इसको समझते हैं। व्हाई दिस हैज हैपेंड, ये मुद्दा समझना है हमको। देखिए कहानी ये आती है कि पिछले साल गूगल ने अपनी एक पॉलिसी में बदलाव किया और उस पॉलिसी में बदलाव के तहत गूगल ने बोला, जरा आप इस बिलिंग सिस्टम को देखिएगा, गूगल ने बोला कि देखो ऐसा है, आपको, हमको, आप कोई भी ऐप अगर आप इस्तेमाल करते हैं, कोई भी ऐप, फॉर एग्जांपल मान लीजिए आप हमारी लैब की ऐप आप यूज करते हैं, या फिर मान लीजिए आप लोग अमेजॉन प्राइम यूज करते हैं, आप नेटफ्लिक्स यूज करते हैं, कोई भी ऐप, कोई सी भी ऐप अगर आप इंस्टॉल करते हैं जिसमें कि कोई भी आप प्रोडक्ट सेल करते हैं, डिजिटल प्रोडक्ट या डिजिटल सब्सक्रिप्शन आप सेल करते हैं, गूगल ने मैंडेटरी कर दिया कि जैसे आज आप लोग देखते होंगे आप पेटीएम से पेमेंट कर देते हो, उसके अंदर फोनपे से पेमेंट करते हो आप, और इसी के साथ साथ आप रेजर पे से पेमेंट करते हो, डेबिट कार्ड होता है, क्रेडिट कार्ड होता है, इंटरनेट बैंकिंग होता है। गूगल ने उस 2023 के ऑर्डर में यह मैंडेटरी कर दिया कि इनके साथ साथ जरूरी है कि आप एक हमारा पेमेंट ऑर्डर भी रखेंगे उसमें, माने हमारा भी पेमेंट ऑप्शन रखेंगे, ये मैंडेटरी कर दिया। और उसके बाद दूसरा ऑर्डर निकाल करके बोला गूगल ने कि सुनिए, क्योंकि आप हमारा पेमेंट यूज कर रहे हैं, क्योंकि आप हमारा पेमेंट गेटवे भी, आप हमारी पेमेंट सर्विस भी यूज कर रहे हैं, इसलिए जरूरी है कि आप हमको पंद्रह प्रतिशत से लेकर तीस प्रतिशत तक जितना भी आपका टोटल ऑर्डर होता है आप हमको पैसे देंगे। इसका मतलब समझिएगा, पहले उन्होंने मैंडेटरी कर दिया कि अगर आपको ऐप पब्लिश करनी है हमारे प्ले स्टोर पे, अगर आपको कोई भी ऐप लानी है तो उसके लिए जरूरी यह है कि एक पेमेंट का ऑप्शन उसमें गूगल की तरफ से भी होना चाहिए, जिसमें गूगल का जो अपना बिलिंग सिस्टम है, जिसमें सब्सक्रिप्शन वगैरह सारी फैसिलिटी होती है, ऑटो डेबिट की फैसिलिटी होती है, ये सारी रखना आपके लिए मैंडेटरी है। ये सारे ऐप डेवलपर्स को पहले उन्होंने बोल दिया।
उसके थोड़े टाइम बाद उन्होंने बोला कि देखो, क्योंकि तुम हमारा, क्योंकि तुम्हारे ऐप्स में हमारा एक पेमेंट सिस्टम लगा हुआ है, इसके लिए जरूरी यह है कि तुम हमको 15% से 30% तक का तुम हमको हर एक ट्रांजैक्शन के ऊपर तुम हमें पैसे दोगे। अब 15% मतलब जो भी अगर कोई भी ऑटोमेटिकली रिन्यू वाला सब रिन्यू वाला सब्सक्रिप्शन है उस पर 15%। अगर मान लीजिए किसी पूरी एप्लीकेशन का रेवेन्यू 8 करोड़ रुपए से कम है, यानी एक महीने में अगर साल में, अगर एक साल में 8 करोड़ रुपए से कम कमाती है तो उसको 15% देना है हर ट्रांजैक्शन का। माने अगर मान लीजिए आपने 1000 रुपए का सामान खरीदा है तो कंपनी जो है 150 रुपए गूगल को देगी। बात समझ आई आपको? यानी इसी तरीके से मान लीजिए अगर आपका सालाना रेवेन्यू अगर आपका ज्यादा है 8 करोड़ रुपए यानी 1 मिलियन डॉलर से, तो आपको 30% देना पड़ेगा। यानी अगर मान लीजिए आपने 1000 रुपए का आप कोई कोर्स परचेस करते हैं तो उसमें से 300 रुपए सीधे गूगल को देना पड़ेगा। और इससे होगा क्या, एप्लीकेशंस अपने आप दे नहीं सकती, क्योंकि भारत में जो भी स्टार्टअप्स हैं ये बहुत ही थिन मार्जिन पे काम करते हैं। तो ये अगर अपने पास से देंगे तो इनके पास पैसे ही खत्म हो जाएंगे, ये क्लाइंट से लेंगे माने कस्टमर से लेंगे। तो ये 300 रुपए, 150 रुपए से 300 रुपए किसकी जेब से निकलेगा, कस्टमर की जेब से निकलेगा। अब इस बात को लेकर के जो भारतीय इकोसिस्टम था ये पहुंचा सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट में अपनी बात रखी कि भाई ये तो बहुत गलत हो रहा है, हमसे 50 से 30, 15 से 30% हमसे मार्जिन मांग रहे हैं इंडियन स्टार्टअप इकोसिस्टम, क्योंकि भारत का जो कस्टमर है ये बहुत ही प्राइस सेंसिटिव होता है और भारत एक डेवलपिंग देश है, तो यहां हम बहुत हैवी प्रोडक्ट्स नहीं सेल कर सकते, तो ऑलरेडी हम थिन मार्जिन पे काम कर रहे हैं, हम कैसे इतना बड़ा पैसा देंगे। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला ये बात, गूगल से बोला भाई गूगल ये बात तो गलत करी है तुमने, ये तुम क्यों कर रहे हो, ये तो फिर तानाशाही हो रही है। गूगल ने बोला हाँ माई साहब ये बात तो माय लॉर्ड आप सही कह रहे हैं, ऐसा करते हैं हम कि हम ऐसा करते हैं कि जो 15 से 30% है ना हम उसको कम कर देते हैं, और हम उसको, इन्होंने 4-4% दोनों से कम कर दिया, इन्होंने 15% को 11% कर दिया और 30% को 26% कर दिया। यानी कि ऊंट के मुंह में जीरा वाला काम करा साहब इन्होंने कि ये करे ना करे 4% से क्या ही फर्क पड़ेगा। अब इन्होंने ये चीज करके इन्होंने सारे स्टार्टअप्स को बोल दिया कि देखो ऐसा है, 1 मार्च तक हम अवधि दे रहे हैं, 1 मार्च तक अगर आप ये काम कर पाए कि अपनी एप्लीकेशन में ये वाला बिलिंग सिस्टम लागू करिए, अन्यथा हम आपकी ऐप को डीलिस्ट कर देंगे। और यही दिन 1 मार्च आ गया। ये केस सुप्रीम कोर्ट में विचाराधीन था, इसका रिजल्ट नहीं आया था। सुप्रीम कोर्ट ने इस पे स्टे लगाने को मना कर दिया था। भारतीय स्टार्टअप कम्युनिटी ये लोग जब सुप्रीम कोर्ट पहुंचे थे कि साहब इस ऑर्डर पे स्टे लगा दीजिए, तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला नहीं हम स्टे नहीं लगा सकते हैं, स्टे लगाना गलत हो जाएगा, हम स्टे नहीं लगाएंगे। तो अब क्योंकि, और लेकिन ये केस विचाराधीन था, अब क्योंकि इस पे स्टे नहीं लगा तो गूगल ने 1 मार्च को इन ऐप्स को डीलिस्ट कर दिया। ठीक, अच्छा ये पहली बार नहीं है कि गूगल की ये तानाशाही हुई है।
पेटीएम के साथ ये पहले भी कर चुका है। पेटीएम की ऐप को 2020 में गूगल ने हटा दिया था अपने प्ले स्टोर से एकाएक, और सिर्फ इतना लिख करके आया कि आपने पॉलिसी वॉयलेशन किया है। ये इस बात को कभी नहीं बताते कि आपने क्या वॉयलेशन किया है। कई बार बड़े-बड़े यूट्यूब चैनल्स एकाएक डिलीट हो जाते हैं और सिर्फ इतना लिख के आता है आपने पॉलिसी वॉयलेशन किया है। और साहब इनकी पॉलिसी होती है 20-20 पन्ने की इनकी पॉलिसी होती है। आप कभी नहीं जान सकते कि आपने अगर वॉयलेशन किया है तो क्या किया है, आपको सजा किस चीज की मिल रही है, ये आप कभी नहीं जान सकते। और ये बताते भी नहीं है कि आपने क्या वॉयलेशन किया है। फिर हम आगे आते हैं। मैं ये सारी बातें बोल तो रहा हूं, लेकिन ये भी मैं भूल गया हूं कि ये सारी बातें हम गूगल के ही एक प्लेटफॉर्म यानी यूट्यूब पर बोल रहे हैं। ये सारी बातें सिर्फ एक इंफॉर्मेशनल है, इसको यूट्यूब कृपया दिल पे ना ले अपने, और हो सके तो इस वीडियो को यूट्यूब ना सुने तो बेहतर है, क्योंकि ये सारी बातें जो हैं ये इंफॉर्मेशनल है। अब देखिएगा, क्योंकि ये ऐसी चीजें करते आ रहे थे तो CCI, competition commission of India ने इनके ऊपर 934 करोड़ की पेनल्टी भी लगाई कि भाई आपकी जो पॉलिसीज हैं बहुत खराब हो रही हैं, आप तानाशाही कर रहे हो, हम आपके ऊपर पेनल्टी लगाते हैं। और आप अपनी पेनल्टी क्यों लगाई? इन गूगल क्या करता था, बहुत सारी ऐप में गूगल खुद भी इन्वेस्ट करता है। तो आप अगर कोई भी चीज सर्च करेंगे तो गूगल आपको पहले वो वाली ऐप दिखाता था जिसमें गूगल ने खुद से इन्वेस्ट करा हुआ है। यानी मेरी ही दुकान और आप मुझी से एड्रेस पूछ रहे हो, मेरी ही मिठाई की दुकान है, आप मेरे पास आए, आपने पूछा साहब सबसे अच्छी मिठाई की दुकान बताइए, मैंने कहा है ना ये बगल में, और वो दुकान किसकी थी, वो मेरी ही थी। तो गूगल ये कर रहा था, इसी कारण से इनके ऊपर फाइन भी लगाया गया था, 934 करोड़ का फाइन भी लगाया गया था। दूसरी चीज, फिर सीसीआई ने क्लियरली बोल दिया था, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने क्लियरली बोल दिया था कि गूगल ऐप डेवलपर्स को नहीं रोक सकता है किसी भी थर्ड पार्टी ऐप को इस्तेमाल करने के लिए, लेकिन फिर भी गूगल ने इसको रोकने के लिए कार्य किया। और अभी देखिएगा जनवरी 2023 में एनक्लैट ने बोला 1000 करोड़ की जो पेनल्टी इनके ऊपर 1300 करोड़ की पेनल्टी हो गई थी, 930 करोड़ की पहली लगाई, फिर पेनल्टी बढ़ते बढ़ते एक हजार तेरह सौ तैंतीस करोड़ की हो गई थी। जनवरी 2023 में गूगल को बोला गया इस पेनल्टी को आप जमा करिए। गूगल ने इससे निपटने का बहुत अच्छा रास्ता निकाला, सोचा जब इतनी पेनल्टी लगी रही है भारत में तो क्यों ना हम लगान वसूलना शुरू कर दें। 15 से 30 प्रतिशत वाली बात सुप्रीम कोर्ट ने मना कर दी, कोई बात नहीं, हम 11 और 26 परसेंट वसूलेंगे। तो इस बात को लेकर के ही यही पूरा यही पूरा माजरा है। इसी चीज की वजह से सारी ऐप्स को डीलिस्ट कर दिया गया था। आप हमारी जो ऐप है लैब की, ये भी डीलिस्ट होने वाली थी, लेकिन हमने एक वे अराउंड ढूंढ लिया जिसकी वजह से हमको प्राइसेस, एक अच्छी चीज हो गई कि हम प्राइसेस सेम रख पाए हैं, हम कोई भी प्राइस हमने हाइक नहीं किया, अन्यथा ये गूगल को जाता 20-25 परसेंट, तो मजबूरी में हमको भी करना पड़ता। अब देखिएगा, अब बात आती है इसमें भारत सरकार का क्या रोल रहा। भारत सरकार का रोल इसमें काबिल तारीफ रहा है। जैसे ही ये हुआ तुरंत ये IT minister हैं, ये अगर इनके बारे में कोई भी पढ़ेगा तो इनका फैन हो जाएगा, ये व्यक्ति बहुत ही हीरा आदमी है ये। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने गूगल के टेन रिप्रेजेंटेटिव्स को बुलाया, गूगल से बोला आइए साहब, इंडियन स्टार्टअप इकोसिस्टम के जो लोग थे उनसे ये बोला, आइए साहब आप दोनों लोग सामने बैठिए। एक टेबल पे बैठ करके इन्होंने सामने टेबल टॉक कराई और मध्यस्थ किया बीच में, बोला आप दोनों लोग बात कर लीजिए। और फाइनली अब बात आती है, मैंने आपसे बोला था ना कि गूगल ने हटा तो दिया लेकिन वापस कैसे लाए ऐप को। एक दिन के अंदर अंदर ये सारी ऐप वापस आ गई। वो कैसे हुआ? Government of India sprang into action right at the moment. Government of India उसी समय एक्शन में आते हुए इन्होंने क्या किया, उसी दिन इन्होंने मीटिंग बुलाई और यहां पर अश्विनी वैष्णव साहब जो हमारे IT minister हैं, IT and railway minister हैं, इन्होंने एक बीच एक कॉम्प्रोमाइज सोल्यूशन ऑफर हुआ है। कॉम्प्रोमाइज सोल्यूशन ये है कि ठीक है आप क्या कर सकते हैं, इन्होंने बोला कि ठीक है आप, हम आपकी ऐप जो है ये हम आपकी ऐप वापस लेके आ जाएंगे, लेकिन आप हमारी सर्विसेज का इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। माने अभी ये एक सिर्फ एक टेम्परेरी रिलीफ है, ध्यान रखिएगा ये परमानेंट रिलीफ नहीं है। इन्होंने ये बोला कि देखिए आप ठीक है अभी के लिए जब तक मामला सुलट नहीं जाता है सुप्रीम कोर्ट में तब तक के लिए हम आपकी ऐप को रिस्टोर कर दे रहे हैं, लेकिन आप जो है हमारी सर्विसेज बिल्कुल भी नहीं यूज करेंगे। हमने कहा हम तो वैसे भी नहीं यूज करना चाहते थे, वो तो आप जबरदस्ती यूज, यूज करवा रहे थे। लेकिन इस पूरे वाक्य ने क्या दिखा दिया, हम कितने वल्नरेबल हैं ये दिखा दिया। और गूगल की मार्केट अगर आप इंडिया में देखें तो गूगल की मार्केट गजब की है भारत में। अगर आप देखेंगे इंडिया की मार्केट गूगल प्ले पे सबसे बड़ी मार्केट है। आप देखिए इंडिया के बाद ब्राजील, फिर इंडोनेशिया, आप देखिए इतनी बड़ी मार्केट है। आज समझ में आ रहा है चाइना ने क्यों कभी गूगल को अपने वहां घुसने नहीं दिया, कारण उसका आज समझ आ रहा है। ये दादागिरी उन्होंने नहीं झेली। और हमारा सबसे बड़ा मार्केट होने के बाद भी गूगल ने, आप अगर रेवेन्यू देखेंगे ना भारत में कितना रेवेन्यू होता है, अगर आप देखिए भारत में प्रत्येक वर्ष अगर आप 2024 का एक्सपेक्टेड रेवेन्यू देखेंगे 75 बिलियन डॉलर्स सिर्फ गूगल का रेवेन्यू, गूगल प्ले स्टोर, यानी जितना पैसा इंडियंस खर्च करते हैं ऐप्स के ऊपर, ऐप्स के माध्यम से जितना पैसा, जितना सामान खरीदते हैं ऐप से, 75 बिलियन डॉलर का सामान, इतना रेवेन्यू जनरेट करता है। अगर सोचिए गूगल कह रहा है कि इसी रेवेन्यू पे मुझे 30% दे दो, माने 20 बिलियन डॉलर्स का रेवेन्यू सीधे गूगल कह रहा है कि हमको दे दो, तो जाहिर सी बात है इंडियन स्टार्टअप से कुछ भी नहीं बचेगा। और इनफैक्ट वो सारी चीजें किसके ऊपर आएंगी, एंड यूजर कस्टमर पे आएंगी। इतना बड़ा मार्केट है। अब इसके लिए होगा क्या फिर, इसके लिए इसका सोल्यूशन क्या है? देखिए इसी चीज के सोल्यूशन के लिए फोनपे ने क्या किया, फोनपे ने अपना खुद का प्ले स्टोर लॉन्च कर दिया है। यह भारत का अपना खुद का प्ले स्टोर है, खुद का ऐप स्टोर है और इसका नाम है इंडस। आप सब लोग भी इसको डाउनलोड करिए, इंडस ऐप स्टोर। ये इंडिया का अपना ऐप स्टोर है। आपको बता दें फोनपे जो है वो वॉलमार्ट द्वारा बैक्ड है। इस यहां पर मेजर शेयर होल्डिंग जो है वो वॉलमार्ट की है, तो ये मत सोचिएगा कि ये प्योरली इंडियन है। ये इन्होंने नाम ऐसा रखा है इंडिया का अपना ऐप स्टोर, लेकिन ये फोनपे का है और फोनपे जो है ये वॉलमार्ट द्वारा बैक्ड है। वॉलमार्ट एक यूएस की कंपनी है। तो 21 फरवरी 2024 को फोनपे ने, क्योंकि ये दादागिरी चलती आ रही थी, इसीलिए यहां पर इन्होंने अपना खुद का ऐप स्टोर लॉन्च कर दिया जिसको इंडस कहते हैं।
तो आपको क्या लगता है, ये मुझे जरूर कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि इंडिया को क्या करना चाहिए। ये जो टेम्परेरी इंजंक्शन मिला है, देखिए ये हम हम टेम्परेरी जीत तो बोल सकते हैं, लेकिन ये परमानेंट जीत नहीं है। इस चीज के लिए हमें क्या करना चाहिए, क्योंकि अन्यथा ये दादागिरी आज ना कल हमें, हम सबको इसका विक्टिम होना पड़ेगा। हमें एज एंटरप्रेन्योर्स और आपको एज क्लाइंट्स या आपको एज एंड यूजर आपको उसका एक्सपीरियंस करना ही पड़ेगा। इस दादागिरी का जो भी रिजल्ट निकलेगा वो हम सबको झेलना ही पड़ेगा। ऑलरेडी हम गूगल को अपने डेटा के रूप में बहुत कुछ दे रहे हैं, हम उनसे ले भी बहुत कुछ रहे हैं नो डाउट, लेकिन हम उनको एडवर्टाइजिंग डेटा के रूप में हम उनको बहुत कुछ दे भी रहे हैं। India is the biggest market for Google. तो आपके कमेंट्स आमंत्रित हैं कि हमें क्या करना चाहिए, आप बताइए। और उससे पहले ये जरूर बताइएगा कि ये पूरा लेक्चर आपको कैसा लगा, सारी बातें आपको समझ में आ गई, ये हमें जरूर बताइएगा। ठीक है, चलिए धन्यवाद, ऑल the best, और फिर से मिलेंगे हम लोग किसी ज्वलनशील मुद्दे के ऊपर। आपके मन में भी कोई मुद्दा हो तो हमें जरूर बताइएगा, उसका समाधान करेंगे। धन्यवाद।